Hey, welcome back everybody in this video. This video is about basic counseling skills. हम सभी जानते हैं कि आज के इस टाइम पर काउंसलिंग के जॉब्स का स्कोप बहुत ज़्यादा हो चुका है। So it is very important that अगर हम काउंसलर बनना चाहते हैं तो हमें काउंसलर की स्किल्स पता होनी चाहिए। So for this this video is for you. तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा बेसिक कौन-कौन सी स्किल्स होती हैं किसी काउंसलर की, जिसको यूज करके काउंसलर अपनी काउंसलिंग प्रोसेस को बहुत ही बेहतरीन बना सकता है। So today in this video मैं आपसे बात करूंगा बेसिक काउंसलिंग स्किल्स की, और इसमें कुछ पॉइंट्स मैंने जिनको रखा है उसमें है listening, attending, empathy, genuineness, unconditional positive regards, open questions and counsellor self disclosure. तो इन पॉइंट्स के बेस पर मैं आपसे बात करूंगा। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं, हमें इनको समझना चाहिए और काउंसलिंग की प्रोसेस में बहुत अच्छे से यूज करना चाहिए। So now let's start. So the first and most important point is listening. मैंने कहीं पढ़ा था कि, अ, अगर आप में लिसनिंग कैपेबिलिटी है, अगर आप दूसरों को बहुत देर तक बिना कुछ बैड फील किए या फिर बिना किसी तरीके से डिफेंस किए अगर आप दूसरों की बातों को सुन सकते हैं तो आप एक बेहतरीन काउंसलर, बेहतरीन साइकोलॉजिस्ट हो सकते हैं। जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड कि हम जब काउंसलिंग की बात करते हैं, psychology, साइकोलॉजिस्ट की बात करते हैं, तो इन सभी चीज़ों में हम लोगों के ह्यूमन बिहेवियर की बात करते हैं, ह्यूमन बिहेवियर को समझने की बात करते हैं। और बेसिकली ह्यूमन बिहेवियर को हम ऑब्जर्व करना चाहें तो हम दूर से भी देखकर ह्यूमन को ऑब्जर्व कर सकते हैं, लेकिन अगर कोई पर्सन पर्सनली आपके पास आकर अगर चीज़ों को डिफाइन करता है, बताता है, तो उस टाइम पे बहुत ही आसान हो जाता है उसके बिहेवियर को समझने के लिए। So it is very important कि हमारा जो लिसनिंग है वो बहुत ही अच्छा होना चाहिए। तो कहा भी जाता है पर्सनली if about me, खुद के बारे में मैं कहूँ तो मुझे याद है कि मैंने जब उस कोटेशन को पढ़ा था ना कि अगर आप में लोगों को सुनने की बहुत अच्छी कैपेबिलिटी है तो आप बहुत अच्छे साइकोलॉजिस्ट हो सकते हैं। तो मैंने जब उसे पढ़ा था तो मैंने अपने आप में ऑब्जर्वेशन किया कि सच में क्या मैं दूसरों की बातों को सुन सकता हूँ अच्छे से, तो मुझे लगा हाँ कि मैं सुन सकता हूँ। तो उसके बाद मैंने कहीं ना कहीं अपने करियर में psychology को अच्छे से चूज किया और मैं आज इस फील्ड में हूँ। So simple thing is that listening is very important, very important point कि ये चीज़ें हमें बेहतरीन काउंसलर बनाती हैं। सो फर्स्ट पॉइंट में क्या बोला है, we need to understand verbal and non verbal information from the client side, not present body absent mind. देखना एक बात ध्यान रखना है कि लिसनिंग का मतलब ऐसे नहीं होता है कि हम किसी की आवाज़ को सुनते हैं तो इसका मतलब सुन रहे होते हैं, ऐसा नहीं होता है। यहाँ पर कहने का प्रयास किया गया है कि वर्बल एंड नॉन वर्बल, दोनों तरह की जो इन्फॉर्मेशन होती है हम उस पर जितना अच्छे से फोकस करते हैं, उन दोनों को जितना अच्छे से अटेंड करते हैं, उतना ही अच्छा हमारा लिसनिंग होता है। ऐसा नहीं है कि प्रेजेंट बॉडी एब्सेंट माइंड। कई बार हम खुद अपने सर्किल में ये फील करते हैं, अपने फ्रेंडशिप के सर्किल में या रिलेशन में कहीं पर जाते हैं तो कई बार हम महसूस करते हैं कि हम किसी को दिल से कुछ बताना चाहते हैं, लेकिन लोग हमारी बात को सुनने का दिखावा करते हैं। और जब लोग हमारी बात को सुनने का दिखावा करते हैं, एट दैट टाइम आपका दिल नहीं करता है कि आप अपनी बात को किसी को शेयर करें, है ना। तो उसी तरह से अगर आप ऐसा किसी के साथ करेंगे तो वो अपनी बात आपको दिल से शेयर नहीं करेगा। So it is very important कि हमें लिसनिंग का स्किल है, इसको बहुत अच्छे से यूज करना चाहिए लोगों के verbal and non verbal. Verbal मतलब जो कहते हैं उस पर तो फोकस करना ही है, नॉन वर्बल उनके जो हाव भाव हैं, बॉडी पोस्चर हैं, उनको भी समझने का एफर्ट करना है। लिसनिंग के साथ में एक कॉन्सेप्ट और आता है, that is the attending. This is also very important और इसको भी अच्छे से यूज करना चाहिए। जैसे कि अटेंडिंग की बात करें, जब हम लिसनिंग करते हैं तो कुछ चीज़ें हैं जिनका ध्यान रखना चाहिए। जैसे कि हम अपने क्लाइंट से एक आई कांटेक्ट बनाएं, मेक एन आई कांटेक्ट। यहाँ पर थोड़ा सा ये टाइपिंग इशू रहा है, मेक एन आई कांटेक्ट लिखा हुआ है। मेक एन आई कांटेक्ट, हम अपने क्लाइंट की नज़रों से नज़रें मिलाएं, उसको फील होना चाहिए कि हम उसको समझने के लिए तैयार हैं, उसको लगना चाहिए कि हम उसकी बात को बहुत अच्छे से समझेंगे। इसकी बात क्या है कि जब आप काउंसलिंग की प्रोसेस में होते हैं, क्लाइंट की बात सुनते हैं, तो अगर कोई भी ऐसी चीज़ जो कि आपके, आ, जो आपके ध्यान को, आपके अटेंशन को डिस्ट्रैक्ट कर सकती है, तो उन चीज़ों को अपने प्लेस से आपको हटाना चाहिए। जैसे मान लीजिए कि आप काउंसलिंग करने के लिए बैठे हैं और आपने साथ में अपना फ़ोन रख लिया और क्लाइंट की आप बात सुन रहे थे, उसी टाइम पे अगर किसी का कॉल आ गया तो डिस्ट्रैक्शन हो जाएगा और आपका ध्यान भटक जाएगा। हो सकता है कि फिर आप के और काउंस जो क्लाइंट है उसके बीच में जो कन्वर्सेशन था वो कहीं ना कहीं से एक अलग डायरेक्शन में हो जाए। तो इन चीज़ों से बचने के लिए हमें उन सभी चीज़ों को हटा लेना चाहिए जो डिस्ट्रैक्ट कर सकती हैं। Next point is that nod your head at appropriate times to confirm that you are learning, sorry not learning, you are hearing. यहाँ पे ये हियरिंग है। सो पॉइंट इज दैट कि जब हम किसी की बात को सुनते हैं तो हमें ये सोचना चाहिए कि अगर सामने वाला जो बात हमसे कह रहा है तो हम उसको एक फीडबैक दें। फीडबैक का मतलब है तुरंत एट वंस उसकी बात को सुन के हम उसको एहसास कराएँ, हाँ मैंने आपकी बात को बहुत अच्छे से सुना है। और ये आप अपने सिर को हिलाकर एक इशारा कर सकते हैं कि हाँ मतलब मैंने आपकी बात को सुना है, वाह ऐसा है आपके साथ, अच्छा है ना। तो मतलब nod your head. Next point is that make encouraging verbalizations. जब आप क्लाइंट से बात करेंगे ना तो आप उसकी बातों को समझते हुए कुछ ऐसे बीच में आप पॉइंट रख सकते हैं, कुछ ऐसे शब्द रख सकते हैं जिसके माध्यम से क्लाइंट अपनी बात को और भी अच्छे से कह पाए।
कई बार क्या होता है कि क्लाइंट हमारे सामने चीज़ों को बहुत आसानी से ओपनली नहीं कहता है, उसको ये लगता है कि मैं ऐसा कहूँ नहीं कहूँ, बहुत पर्सनल चीज़ें हैं तो पता नहीं सर क्या सोचेंगे, ये सब बातें सोच के क्लाइंट ओपनली नहीं कहता आपसे। तो आपको उसको इनकरेज करना होता है। अगर कहीं पे लगता है कि हमारा जो क्लाइंट है वो थोड़ा सा कंफ्यूज्ड है या फिर उसको लग रहा है कि मैं इस बात को कहूँ कि ना कहूँ, तो उस टाइम पे आप सपोर्ट करेंगे, इनकरेज करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है lean forward, this shows your client that you are engaged. अगर आप अपने क्लाइंट के सामने बैठे हैं, थोड़ा सा मतलब उसके सामने अगर आप लीन हो जाएंगे, उसके ओर झुक जाएंगे, तो उसको ये फील होता है कि सर या जो भी हैं काउंसलर हैं हमारी बात को बहुत अच्छे से सुन रहे हैं और वो गुड फील करता है और इसके बाद वो अपनी चीज़ों को और भी अच्छे से बताता है। So it is very important कि जो लिसनिंग है, लिसनिंग में हम नॉन वर्बल और वर्बल दोनों पर फोकस करेंगे और साथ में उसको अच्छे से अटेंड करेंगे। और अटेंडिंग में मैंने बताया इन सारे पॉइंट्स का अच्छे से आप ध्यान रखेंगे। ध्यान रखिए कि counselling is a very soft process, इसे आप जितना अच्छे से जितना प्यार से लेंगे उतनी ही बेहतरीन प्रोसेस होगी और उतने ही अच्छे से क्लाइंट को आप समझ पाएंगे और उतने अच्छे से क्लाइंट आपकी बात को समझ पाएगा और वो अपने इंसाइट को चेंज कर पाएगा। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है एम्पैथी। एम्पैथी और सिंपैथी, आपने दो शब्द सुने होंगे। तो पहले एम्पैथी और सिंपैथी को थोड़ा सा क्लैरिफाई करना चाहूँगा, इन दोनों में क्या फ़र्क है। देखिए, सिंपैथी को हिंदी में सहानुभूति कहते हैं ना, सिंपल सा टर्म होता है कि हम दूसरों को समझते हैं, understanding the sufferings of another, हम दूसरों के पेन को समझते हैं। हाँ यार ठीक है, मैं मानता हूँ कि आपके साथ ये प्रॉब्लम है, है ना, आपकी भावना को समझता हूँ। But empathy is more deeper than the sympathy. Empathy कहती है कि हम जब दूसरे के पेन को फील करते हैं, that is the empathy. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आप जब अपने क्लाइंट से बात कर रहे होंगे तो आपको ये शो कराना है, मतलब रियलिटी में शो कराने वाली बात नहीं है, रियलिटी में आपको एम्पैथी रखनी है। आप उसकी प्रॉब्लम को रियलिटी में खुद से महसूस करें कि इसके साथ क्या हो सकता है। तो ये बात आपको ध्यान रखना है कि काउंसलिंग में आपको एम्पैथेटिक होना बहुत ज़रूरी है। सिंपैथी से काम नहीं चलता है, क्योंकि सिंपैथी रखने से क्लाइंट समझ जाता है कि अरे मतलब ठीक है, ऐसे तो हमारे चार दोस्त भी हमारे प्रति भावना रखते हैं, बट आप अलग हैं, आप खास हैं, आपके सामने वो अपनी बात को लेकर आया है, you should be empathetic, आपको एम्पैथी रखना चाहिए। अब एम्पैथेटिक होने के लिए क्या हो सकता है, थोड़ा इसको समझिए। हम उसकी नॉन वर्बल अटेंडिंग को समझें। जैसे कि मान लीजिए कि अगर कोई पर्सन जो भी आपसे बात कह रहा है वर्बल रूप में, उसके अतिरिक्त वो नॉन वर्बल उसके जो इशारे हो सकते हैं उसको भी समझें, उस पर हम ध्यान दें। इसके बाद है paraphrasing what the client has communicated, मतलब कि क्लाइंट क्या बात कर रहा है उस पर हम जो बात पर जब फोकस करें तो उसमें जो मेन कीवर्ड्स हैं, जो उसके आइडियाज़ हैं, वो जो कहना चाहता है उसको हम निकाल के लाएं। कई बार होता है ना कि क्लाइंट नहीं कह पाता है तो हम बोलते हैं अच्छा ऐसा ऐसा, ऐसा हुआ था, अच्छा अच्छा ऐसा आपने ऐसा फील किया होगा, है ना। तो इस तरह से हम उसके कन्वर्सेशन में जो मेन कीवर्ड्स हैं उस पर फोकस करें, उसके आइडियाज़ पर फोकस करें और हम उसके कम्युनिकेशन को और भी इजी बनाने का प्रयास करें। पैराफ्राइज करना इसको बोलते हैं। इसके बाद है reflecting on how the client feels. हम क्लाइंट को ये शो कराएँ कि उसकी बातों पर हमने क्या फील किया है। जैसे मान लीजिए कि क्लाइंट बोलता है कि मेरे साथ ऐसा हुआ था तब मुझे बहुत बुरा महसूस हुआ था, तो आप ऐसे कह सकते हो, वाह, ऐसे बोल सकते हैं, ओह ऐसा हुआ था, अच्छा आपके साथ, आओ मैं समझ सकता हूँ आपकी इस बात को, ऐसा लगता है, बहुत बुरा लगता है जब ऐसा होता है। तो इस तरह से आप भी अपनी ओर से कुछ शब्दों को ऐड करके एम्पैथी को शो कर सकते हैं। तो it is very important, without empathy आप क्लाइंट से कनेक्ट नहीं हो पाएँगे और क्लाइंट ओपनली आपको सब कुछ नहीं बताएगा और क्लाइंट आपको फॉलो भी नहीं करेगा। सो एम्पैथी भी रखना चाहिए। इसके बाद next point is that genuineness. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम अपने क्लाइंट के सामने कुछ भी दिखा सकते हैं। जैसे कि आप मूवी में देखते हैं ना, मूवी में जो स्टोरी बनाई जाती है उसमें जेन्युइननेस नहीं होता है बिकॉज वो एक्ट होता है। कोई किसी को लव करता है, किसी के प्रति बहुत अच्छी भावना रखता है, वो एक एक्ट होता है, बट रियलिटी कुछ और हो सकती है। So genuineness is very important. आप जो कुछ भी करें वो केवल दिखावे के लिए नहीं करना है। हमें इसलिए नहीं करना है कि क्लाइंट को एम्पैथी नहीं दिखाएँगे तो क्लाइंट हमसे अच्छे से कनेक्ट नहीं हो पाएगा, हमें ये फील नहीं करना है, बट रियलिटी इज़ दैट हमें जेन्युइन होना चाहिए। बेसिकली इस फील्ड में, काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट के फील्ड में, अगर आप एक रियलिटी शो नहीं कर पाते हैं, रियल आप नहीं हैं, तो आप दिखावा करके एक बेस्ट काउंसलर या बेस्ट साइकोलॉजिस्ट नहीं हो सकते हैं, आप दिखावा नहीं कर सकते हैं। सो, आपकी पर्सनैलिटी ही ऐसी होनी चाहिए कि आप हर किसी को एक्सेप्ट कर पाएँ। So it is very important कि हमें ऑनेस्ट होना है अपने क्लाइंट के सामने, हमें उसके सामने कंफर्टेबल शो नहीं करना है। Be honest, be yourself and be comfortable. Once again mistake यहाँ पर टाइपिंग की, हमें कंफर्टेबल शो करना है, ये नहीं शो करना है कि अरे कहाँ से तुम आ गई और मैं तुम्हारी बात को क्यों सुनूँ, ये सब फील हमें नहीं करना है। ये बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है। हमें जेन्युइन होना है, ऑनेस्ट होना है, उसकी प्रॉब्लम को इस तरह से लेना है कि जैसे ये हमारी प्रॉब्लम है, और ऐसा करके हम क्लाइंट से बहुत अच्छे से कनेक्ट हो पाते हैं और क्लाइंट हमारी बात को सुनता भी है और फॉलो भी करता है और आगे चल के वो अपनी लाइफ में बेटर हो जाता है। और आपको तो यही करना ना, आप किसी को बेटर करना चाहते हैं, किसी के लाइफ में जो उसका स्ट्रेसफुल सिचुएशन है उसे निकालना चाहते हैं, तो इन चीज़ों के लिए आपको पहले ऑनेस्ट खुद से होना पड़ेगा। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर एक पॉइंट है, that is the unconditional positive regard. It is very important. जैसे कि एक जब हम psychology पढ़ते हैं ना तो एक कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं कंडीशनिंग। तो कंडीशनिंग में क्या होता है बेसिकली कि कुछ चीज़ों में ट्रायल एंड एरर के माध्यम से लोगों में कंडीशनिंग हो जाती है, रिपीटिशन के माध्यम से कंडीशनिंग हो जाती है किसी चीज़ को लेके। तो हमें यहाँ पे कुछ भी ऐसा नहीं करना है, हमें यहाँ पे अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड बना के रखना है। मतलब हम जो भी एक्सेप्ट करेंगे क्लाइंट को वो रियलिटी में करेंगे, किसी कंडीशन पे नहीं करेंगे। मतलब ऐसा नहीं है कि आप हमको एक सेशन के टू थाउजेंड रुपये पे करेंगे, इसके बाद ही आपकी बात को दिल से सुनेंगे। अगर आप हमारी हमको अगर आप थ्री थाउजेंड पे करेंगे तो और भी अच्छे से सुनेंगे। ये कोई लॉजिक नहीं होता है। मतलब कि आप अपने क्लाइंट को अनकंडीशनली एक्सेप्ट करेंगे, उसको सपोर्ट करेंगे, उसको आप जज नहीं करेंगे, है ना। और कोई कुछ भी कहता रहे, जैसे कई बार होता है कि हम क्लाइंट की फैमिली से भी मिलते हैं तो क्लाइंट की फैमिली क्या कहती है वो बात अलग है, लेकिन जब हम क्लाइंट से मिलते हैं तो हमें क्लाइंट को हंड्रेड परसेंट एक्सेप्ट करना है कि वो क्या है, और बाद में हम जो भी चेंजेस चाहते हैं तो अपने अकॉर्डिंग चेंज लाएंगे, बट पहले हम उसे जज नहीं करेंगे। तो ये बात बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा कि हमें अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड भी रखना है। इसके बाद नेक्स्ट जो पॉइंट है दैट इज ओपन क्वेश्चंस. देखिए क्वेश्चंस टू टाइप से होते हैं, आपने पढ़ा होगा close ended questions, open questions. Close ended question वो होते हैं जहाँ पर हम ऐसा क्वेश्चन क्रिएट करें जहाँ पर क्लाइंट येस और नो में ही आंसर दे, और ओपन क्वेश्चन वो होते हैं जहाँ पे क्लाइंट क्वेश्चन को सुन के अपनी पूरी बात एक्सप्लेन करना चाहे। तो जब आप क्लाइंट से ओपन क्वेश्चन रखते हैं तो आप उसके कम्युनिकेशन में बहुत सारे ऐसे चीज़ों को फाइंड कर सकते हैं जिससे आप समझ सकते हैं कि आपको क्या करना है। जब आप क्लोज एंड क्वेश्चन करते हैं तो आपको ज़्यादा चीज़ों को एक्सप्लोर करने का मौका नहीं मिलता है, आप नहीं समझ पाएंगे कि क्या है क्या नहीं है। So it is very important कि हम क्लाइंट के सामने ओपन क्वेश्चन रखें and this helps your client to clarity और explore thoughts and feelings. Client भी अपने थॉट्स को एक्सप्लोर कर पाता है जब उसे आज़ादी होती है इस बात की, वो सब कुछ बता सकता है। सीधी सी बात है, जब क्लाइंट पहले से बाउंडेड है कि उसको हाँ और ना में उत्तर देना है तो अपने थॉट्स को एक्सप्लोर नहीं कर पाता है, डीप लेवल पे नहीं सोचता है और सारी चीज़ें आपको नहीं बताता है। हाँ, एक चीज़ है कि अगर क्लाइंट पहले से ही उस फीलिंग में है, उस मोटिवेशन में है कि सारी बातें अपने आप बताता जा रहा है, तो आपको फिर इस तरीके से ज़्यादा ओपन क्वेश्चन पुट अप नहीं करना है, क्योंकि हमें टू मच क्वेश्चन भी पुट अप नहीं करने होते हैं। डिपेंड करता है क्लाइंट कैसा है, डिपेंड करता है क्लाइंट का कम्युनिकेशन कैसा है। तो इट्स योर क्वालिटी कि आप चीज़ों को कैसे समझते हैं एंड इट्स योर क्वालिटी कि आप चीज़ों को कैसे समझते हुए अपनी स्किल्स को कैसे यूज करेंगे। तो बेसिकली हमें बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करने हैं अगर पहले से क्लाइंट फ्लो में होता है। तो ये आप ध्यान रखिए, ओपन क्वेश्चन करना है, ना कि close ended question. So last में एक पॉइंट है counselor self disclosure. Many time it happens कि क्लाइंट को लगता है कि मैं ये बात कहूँगा तो पता नहीं सर क्या सोचेंगे, या कई बार ये होता है क्लाइंट किसी बात को कह देता है तो उसके जस्ट बाद वो गिल्ट फील करता है। अगर आप थोड़ा सा समझदार हैं, आपको ये लगता है कि क्लाइंट बुरा फील कर रहा है, तो आप खुद का एक्सपीरियंस भी बता सकते हैं। You can just put your experience कि अच्छा मेरे साथ भी ऐसा हुआ था तो कोई ऐसा बड़ा इश्यू नहीं होता है, ठीक है, ऐसा वैसा आप बोल सकते हैं। आप खुद के एग्जाम्पल्स दे सकते हैं।
सो, ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आप अगर थोड़ा भी रियलिटी में काउंसलिंग की क्वालिटी रखते हैं, आपका नेचर ऐसा है कि दूसरों को सुन सकते हैं, समझ सकते हैं, तो आप इन चीज़ों को और अच्छे से यूज कीजिए। इसके बाद आपको पता चलेगा कि आपकी काउंसलिंग प्रोसेस बेहतरीन होती है। आपको पता चलेगा कि आप बहुत अच्छा आगे कर सकते हैं फ्यूचर में और आपसे लोग सेटिस्फाइड रहेंगे, आपके पास ज़्यादा क्लाइंट आएंगे और आप बेहतरीन तरीके से काम कर सकते हैं। So finally this is the end of the video and thank you for watching this video. आप मेरे साथ जुड़े रहें कुछ ऐसे ही और भी चीज़ें सीखने के लिए।